आज पेरियार ललई सिंह यादव का जन्मदिन है। जानते हैं पेरियार lalai singh yadav कौन थे? पेरियार lalai singh yadav जिनका जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ, bahujan समाज के बेटा जिन्होंने फौज में नौकरी की और बुद्धिज़्म को अपनाया और पूरी ज़िंदगी समतावादी समाज के लिए, स्थापना के लिए लड़ते रहे। lalai singh yadav को उत्तर भारत का पेरियार कहा जाता है। उन्होंने सच्ची रामायण का हिंदी में ट्रांसलेशन किया जिसको पेरियार साहब ने लिखा था, और वो सुप्रीम कोर्ट तक गए, हाई कोर्ट तक गए, उन्होंने केस लड़ा और उस किताब को प्रकाशित करवाने के लिए सरकार को मजबूर किया, जिस पर बैन लगा दिया गया था। पेरियार कहते थे हम पिछड़े नहीं हैं, हम हिजड़े हैं, क्योंकि हम अपने अधिकार के लिए लड़ते नहीं हैं। मेरे साथ dr. sonu है जो खुद पिछड़े समाज से आते हैं और लगातार bahujan आंदोलन को आगे बढ़ा रहे हैं। पेशे से डॉक्टर हैं, लेकिन हक अधिकार के लिए लगातार अपना कैरियर, अपनी जान सब कुछ दाव पर लगाते हैं। मुझे लगा उनसे बेहतर कौन बात करने वाला होगा। पेरियार lalai singh yadav के सच्चे वो वारिस हैं और सच्चे वैचारिक संतान हैं, तो उनसे समझेंगे। डॉक्टर साहब, आज पेरियार lalai singh yadav की जयंती है, अ, क्या लग रहा है, कितना पानी बह चुका है नदी में, लेकिन समाज बहुत, खासकर पिछड़ा समाज कहाँ पहुँचा है?
देखिए, सबसे पहले सभी देशवासियों को एक सौ नौवीं जयंती की lalai singh yadav की सबको बधाई। देखिए, bahujan वैचारिकी जो है उसे फैलाने में lalai singh yadav का बहुत बड़ा योगदान रहा है। उन्होंने बौद्ध धर्म भी ज्वाइन किया था और सच्ची रामायण लिखी। सोचिए, उन्नीस सौ सड़सठ के ईरा में जब बहुत टफ काम था, बहुत कठिन काम था पाखंडवाद से लोगों को परे ले जा पाना, तब उन्होंने सच्ची रामायण ली। ये अपना गुरु मानते थे पेरियार साहब को, जो कि तमिलनाडु में आज तक सत्ता नहीं बदल पाई, बीजेपी वहाँ पे नहीं जा पाई, क्योंकि वो लोग पेरियार को मानते थे। इसीलिए इन्हें उत्तर भारत का पेरियार किया गया, क्योंकि उनके द्वारा जो लिखित सच्ची रामायण थी रामास्वामी जी के द्वारा, इन्होंने हिंदी में अनुवाद किया था और उनसे अनुमति मांगी थी और लोगों को कहा कि आप ये रामायण पढ़िए। और इसीलिए ये इतने परेशान हो गए थे इस पाखंडवाद से कि इन्होंने बौद्ध धर्म ज्वाइन किया। तो देखिए, जो हमारा संविधान हमें अधिकार देता है, आप किसी भी धर्म के हो सकते हैं। देश में आस्तिक का रहने का भी अधिकार है, नास्तिक का भी रहने का अधिकार। इनके जो गुरु थे वो नास्तिक थे, रामास्वामी पेरियार के बारे में आपने पढ़ा होगा। तो मैं आज देख रहा था, सभी मेजर नेता जो थे, bahujan समाज के जो नेता हैं, मैं देख रहा था किसी के पास इतनी हिम्मत आज नहीं रह गई है कि इनके लिए दो शब्द लिखे, इनकी बात करे। लेकिन ये मान करके चलना पड़ेगा, जिस दिन bahujan वैचारिकी लोगों में समझ पहुंच जाएगी, हमेशा बहुजनों का शासन रहेगा। तो हमारे लोग ही कहीं ना कहीं इस जो मुहिम में जो आंदोलन चलाया जा रहा है, भटकाव के कगार पर खड़े हैं और परशुराम की मूर्ति और मंदिर, मस्जिद, तमाम चीज़ों में अटके हुए हैं। आप बनाइए, अच्छी बात है, लेकिन आप अस्पताल बनाइए, स्कूल बनाइए, ताकि आप उनकी जो वैचारिकी हो उसको आगे बढ़ा सकें। एक मंगलिया का आप लोगों ने घटना सुना होगा, जो मंगलिया थे वो वाल्मीकि समाज से आते थे। तो उनके यहाँ का जब कुआं सूख गया तो इन वाल्मीकि मंगलिया के लोग जो थे उनको पानी नहीं भरने देता था यदुवंश समाज जितना भी था। लेकिन lalai singh yadav जी अपने हिस्से का जो पानी था वो पूरे मंगलिया लोगों को देते थे, जो वाल्मीकि समाज के। बाद में इन्होंने उनके कुएं खना बनाने के लिए पैसे दिए, सरकार से अनुमति ली और मंगलिया समाज का एक कुआं खाना गया। तो कुछ समय के बाद यदुवंश लोग जो थे उनका पानी नहीं आ रहा था, तो ये लोग उनके कुएं से पानी भरने आए। तो lalai singh yadav ने कहा था कि मंगलिया देखो उन लोगों को पानी मत भरने देना जब तक मैं नहीं कहूँगा। तो इन्होंने भरने नहीं दिया। फिर जब यादव समाज के लोग वहाँ पे भरने के लिए आए तो उन्हें लगा कि मंगलिया तो मना नहीं कर सकता, ज़रूर इसमें lalai singh yadav का हाथ है। तो वहाँ पे गए तो lalai singh yadav ने कहा कि मैं ज़िंदगी भर इस कुएं से पानी पी रहा हूँ, आज तक मुझे छुआछूत का कोई असर नहीं हुआ, तो तुम्हें कैसे असर कर देगा। पहले इस चीज़ को तुम मिटाओ, छुआछूत को जो भावना है उसे ख़त्म करो। तो उस समय के बाद सभी लोग लगभग मिलजुल करके रहने लगे। तो बहुत बड़ी बात थी उसमें सच्ची रामायण लिखना।
क्या लग रहा है जो आरएसएस आज इसलिए सत्ता में कि उसने अपने वैचारिक आंदोलन को बढ़ाया, bahujan नेता इसलिए असफल हो रहे हैं क्योंकि उन्होंने अपने वैचारिक आंदोलन को पीछे छोड़ दिया।
बिल्कुल, देखिए जब तक bahujan विचार की लोगों में जन जन तक नहीं पहुंचेंगी, पाखंडवाद का अंत नहीं होगा, तब तक आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं। मैं ये नहीं कहता हूं कि आप सिर्फ एक ही धर्म को मानिए, ऐसा कुछ मेरा मानना है, संविधान आपको अधिकार देता है, आप किसी धर्म को मानिए, लेकिन जो पाखंडवाद की तरफ जो रास्ता ले जाता है उसे आप छोड़िए, वैज्ञानिक के तरफ बढ़िए। पेरियार रामास्वामी पेरियार जी ने ही किया, आज वहाँ तमिलनाडु की सत्ता देख लीजिए कौन रह रहा है, कभी भी बीजेपी नहीं आ पाई। और अपने यहाँ का देख लीजिए, हमें सत्ता मिला फिर भी सत्ता से हमें बेदखल होना पड़ा, क्योंकि हम अपने लोगों को कहीं ना कहीं जिंदा नहीं कर पा रहे हैं, जिन्हें जिंदा करने की ज़रूरत है। बाबू जगदेव प्रसाद हुए, पेरियार lalai singh yadav हुए और तमाम हमारे जो नेता हैं उनको किसी न किसी तरीके से फिर से जीवित करने की ज़रूरत है। lalai singh yadav एक लिखते हैं कि जब बाबा साहब ने नागपुर में बौद्ध धर्म ग्रहण किया तो वहाँ पे वो जाना चाहते थे, लेकिन उनकी तबीयत काफ़ी ख़राब रही जिसकी वजह से वो जा नहीं पाए। इसलिए मैं चाहता हूँ कि हर व्यक्ति को पाखंडवाद के खिलाफ लड़ना पड़ेगा, पेरियार lalai singh yadav को जिंदा करना पड़ेगा और सच्ची रामायण पढ़ना पड़ेगा। यदि हो सके तो एक बार पढ़ करके देखे तो उसमें उसे पता चलेगा राक्षस किन लोगों को माना गया है, उसमें वानर सेना कौन से लोग हैं, तो उसे समझ में आने लगेगा। और इसलिए इसे पर हाई कोर्ट भी सवाल नहीं उठाता, क्योंकि वो भी संवैधानिक अधिकार देता है। जब हाई कोर्ट में इस किताब को रोका गया था, lalai singh yadav ने इस किताब को पब्लिश करने के लिए अपनी चौदह बीघे की खेती बेच दी थी। उन्होंने अशोक प्रकाशन बनाया था और फिर इस किताब को जब पब्लिश करते हैं तो इसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट रद्द कर देता है, सारी कापियाँ जब्त कर लेता है, लेकिन हाई कोर्ट पुनः आदेश देता है कि आप इसको पब्लिश कर सकते हैं, लोगों तक पहुंचाइए। तो जब हाई कोर्ट आदेश दे दिया कि नहीं इसमें कोई गलत अवधारणा नहीं है, तो मेरा मानना है यह पुस्तक सबको पढ़ना चाहिए और नियम जो इसमें लिखे हैं उसको फॉलो करना चाहिए तथा पाखंडवाद से हमेशा हमें बचना चाहिए। कोई भी काल्पनिक कहानी हो उस पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। अभी आपने लौटन राम निषाद का सुना ही था, उनका वो व्यक्तिगत मैटर था, उन्होंने कहा कि मैं उसमें विश्वास नहीं करता, लेकिन उन्हें बाहर कर दिया गया। और आज यदि bahujan विचार की होती, पेरियार lalai singh yadav को लोग मानते तो ऐसा नहीं करते।
तो ये थे पेरियार ललई सिंह यादव जिनका आज जन्मदिन है। और समझिए कि जो फूले, पेरियार, अंबेडकर, कबीर की जो पूरी विचारधारा है उसको जब तक bahujan समाज के लोग नहीं अपनाएंगे तब तक उनको आर्थिक समृद्धि भी नहीं मिलेगी। क्या लगता है डॉक्टर साहब कि डॉक्टर इंजीनियर बनना है, ब्यूरोक्रेट्स बनना है, जजेस बनना है तो ये पेरियार को, पेरियार ललई सिंह यादव को अपनाना होगा?
जी बिल्कुल, देखिए पेरियार lalai singh yadav एक जन आंदोलन है। यदि आप इसे अपनाते हैं, bahujan समाज अपनाता है, तो उनके लाखों रुपए जो पाखंडवाद में नष्ट होते हैं हर साल बचेंगे, जिसे वो अपने बच्चों की पढ़ाई में, लिखाई में, शिक्षा में इत्यादि में खर्च कर सकते हैं। तो आप वैज्ञानिकवाद की बात करिए जिसकी वजह से आने वाली जो जनरेशन है वो अच्छी हो, इन सभी कर्मकांडों में न फंसे। तो मैं ये चाहता हूँ कि पेरियार lalai singh yadav द्वारा जो लिखी हुई सच्ची रामायण है, एक बार ज़रूर पढ़ना चाहिए आपको। जब आप एक बार पढ़ेंगे, उसमें क्या चीज़ लिखा है सीखेंगे, तो हो सकता है आने वाली पीढ़ियों को एक अच्छा ज्ञान दे पाएँ और आने वाली पीढ़ियाँ bahujan वैचारिकी के लिए तत्पर हों और एक बड़ा आंदोलन खड़ा करें।
आपको क्या मिलेगा ये तो नहीं पता, लेकिन अगर फुले पेरियार अंबेडकर की, पेरियार ललई सिंह की अगर विचारधारा को आप मानते हैं, उनके बताए रास्ते पर चलते हैं, तो सम्मान और आर्थिक आज़ादी और एक मानवीय गुण आप में जरूर विकसित होगा। नहीं भरोसा है तो इसको आजमा लीजिए। कैमरामैन तारा के साथ shambhu kumar singh, national dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।